टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाद सूर्य कुमार यादव की आज पूरी दुन्या मुरीद बन चUKET है उनके बेटिंग के अंदाज को उनके अकरामक अंदाज को हर कोई सह राथा है लेकिन आखिर सूरे कुमार यादव इतने कामयाब क्यों है आखिर क्यों वो इस तरह की बल्लेबाजी कर पा रहे हैं जैसा टीम इंडिया का कोई भी दूसरा बल्लेबाज नहीं कर पा रहा है आखिर क्यों सूरे कुमार यादव टीम इंडिया के X-Factor बन चुके हैं ये वो सवाल है जिसका जवाब शायद आज भी ज्यादतर क्रिकेट के जानकार या क्रिकेट के फैंस जानना चाहते हैं तो इस सवाल का जवाब दिया है क्रिकेट के भगवान सदी के सबसे बड़े क्र प्रकेटर मास्टर ब्लास्टर सचिन दंदूलकर ने बता दिया है कि आखिर क्यों सूरे कुमार यादव इतने ज्यादा कामयाब हो रहे है और क्या है उनकी बल्लेबाजी की खास बाचीत जो कि अगामी T20 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को चेंपियन बना सकती है तो क्या का है सूरे कुमार यादव को लेकर सचिन दंदूलकर ने क्या है सचिन की राय में सूरे कुमार यादव की खासियत जानने के लिए देखिए हमारी ये रेपोर्ट टीम इडिया के स्टार बलेबाज सूरे कुमार यादव के मुरीदों की फैरिस में एक नया नाम शामिल हो गया है और ये नाम है पूर्भारतिक अप्तान और क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन दंदूलकर का सूरे कुमार यादव के प्रदेशन से सचिन दंदूलकर इतने प्रभावित हो गए हैं कि सचिन मानते हैं कि आगामी T20 वर्ल्ड कप में सूरे कुमार टीम इडिया को चेंपियन बनाने में सबसे एहम रोल निभा सकते हैं सचिन के मताबिक सूरे कुमार यादव का आत्मविश्वास गजब का है और यही उनकी काम्याबी का फॉर्मूला भी है सचिन ने कहा है कि आत्म विश्वास और सराहना इस साल सुर्यकुमार यादव के भारते टीम के बल्लेबाजी करम में एहम खिलाडी के तौर पर उभरने में सबसे एहम भूमिका अदा करती है किसी भी खिलाडी को इस से बहतर टॉनिक नहीं मिलता उनको बस बढ़ावा और सराहना दी जाए यही वज़ा है कि सुर्यकुमार यादव पहले से ज्यादा निरंतरता के साथ टीम के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं इसकी वज़े से ही एक इंसान के तौर पर भी उनके अंदर काफी बदलावाया है और वो पहले से ज्यादा आत्म विश्वास से खेल रहे हैं उनको इस बात का पता है कि टीम में चुने जाने की चिंता करने की उन्हें कोई जरूरत नहीं है सुर्यकुमार यादव को टीम इडिया का ट्रम कार्ड मानने वालों की कमे नहीं सचिन धंदूलकर से पहले 1983 में भारत को वर्ल्ड कप जिताने वाले पूर भारते कप्तान कपिल देव और खुद टीम इडिया के मौझूदा कप्तान रोही शर्मा भी सुर्यकुमार यादव को वर्ल्ड कप के लिए भारते टीम का एक्स फैक्टर खिलाडी मान चुके है बल्ले बाजों की ICC T20 रैंकिंग में भी सुर्यकुमार यादव मौझूदा वक्त में पाकिस्तान के मौझूद रिजवान के बाद दूसरे नंबर पर है साल 2022 में सबसे ज्यादा बनाये गए इंटरनाशनल रनों को देखा जाए तो यहाँ भी लिस्ट में सुर्यकुमार यादव का नंबर दूसरे पायदान पर आता है अपने T20 करियर में खेले 34 मैचों में 38.70 की आउसत और 116.88 के आथिशी स्ट्राइक रेट से सुर्यकुमार यादव ने अब तक 1045 रन बनाये हैं जिसमें एक शतक और 9.5 centuries के अलावा उनका best score 117 का रहा है टीम इंडिया 23 अक्टूबर को पाकिस्टान के खिलाफ अपने Mission World Cup का आगाज करने वारी है पिछले साल खेले गए T20 World Cup में पाकिस्टान के हाथो भारत को 10 विकेट से करारी हार मिली थी भारते फैंस को अमीद है कि रोही शर्मा की कप्तानी में इस साल Men in Blue पाकिस्तान से मिली पिछली हार का बदला जरूर लेगी और सूर्या की फॉर्म को देखकर ऐसा कहा जा सकता है कि अकीनन टीम इंडिया के लिए वो ना सिर्फ पाकिस्तान बलकि पूरे World Cup में X-Vector के लाड़ी सावित होंगे सबसे पहले मिलेगी क्रिकेट की हर खबर Controversy और Inside Story पर भी होती है हमारी नज़र क्रिकेटर्स की परस्नल लाइव से लेकर इंट्रिव्यूस तक हम रखते हैं आपको हमेशा अपडेश इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और अगर आप हमें फेस्बुक कर देख रहे हैं तुमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो कर सब्सक्राइब क्योंकि क्रिकेट का मतलब है न्यूस 24 पर